एक सकंट रुकना है एक सिकंट रूपना है एक सिकंट रूपना है तो एवरीबडी आस्क मी देखे दो दिन पहले को टरीब उननचास लोगों ने एक चिठी लिखी और उनने बोला हिया हम पॉलिटिक से हमारा कुछ लेना देना नहीं है हमारा एक इनसान की तरह और एक क्रियेटिव फिल्मेकर की तरह से दिल धड़कता है जब मुसल्मान लोगों की लिंचिंग होती है ऐसा उनने अपनी चिठी में मोटा मोटा इस तरह की बात करी है और जैश्रीराम का नारा लगा के लोगों को मारा जाता है जो मेरी नजर में मैं दिन रात हिंदुस्तान में घुंटा हूँ जो जूट है ये जो जैश्रीराम के नारे लगाने की बात जो शुरू ही है ये भी एक्चुली इसका प्रिल्यूट था वो ट्रेलर था और इसके बाद ये चिठी आनी ही आनी थी क्योंकि आप देखिए मोस्ट आफ दा केसे में वो सारे नारे जूट निकले दूसरी बात जो है ये कहना कि सिर्फ मुस्लिम लोगों को लिंच किया जाता है पूरी तरह से जूट है क्योंकि आप देखिए जब से मिस्टर मोदी की नई गौर्मेंट बनी है तब से जो 5-6 लोगों की जो लिंचिंग हुई उसमें मैकसिमम नंबर तो हिंदू लोग है उनमें दलित लोग भी है और जब मुस्लिम लोग दलित को मारते है तो कोई नहीं बोलता है ये बात कि क्या बोलते हैं मुस्लिम उसमें दलित को मारा है ये बेसिकली सारी पॉलिटिक्स मिस्टर नरेंद्र मोदी के अगेंस्ट है ये लोग 2002 से मिस्टर नरेंद्र मोदी को एक ऐसा पेंट करना चाहते है इंटरनेशनली की एक कोई राक्षस आ गया है जो की माइनॉरिटी को मारने में लगा हुआ है और जो पूरी तरह से गलत narrative है मेरा ऐसा विश्वास है कि गरीब लोगों के लिए पिछड़े हुए लोगों के लिए महिलाओं के लिए गाओं में रहने वाले लोगों के लिए और खास दोर पे minority के लिए पिछले पांस साल से अच्छा कोई वक्त था नहीं इसलिए आप देखिए कि उनकी majority बढ़ के आई है और इस बार उनको जादा जादा महिलाओं ने भी vote किया है तो ये मैं false narrative के अगेंस्ट हमने चिठी इसलिए लिखिए ताकि लोगों को समझ में आए कि एक असली point of view क्या है और जो जनता है दोनों point of view लेके खुद डिसाइड करेंगी सच करेंगी सब्सक्राइब करेंगी सब्सक्राइब करेंगी आप तो दिखा देता हूँ यहां पर यह देखिए ओके जियां तो मरने वाले जो पिछले 23 23 मई 2019 के बाद जिन लोगों की मॉब लिंचिंग में मृत्यू हुई है उनके नाम कुछ इस परकार हैं पहला नाम है भारत दूसरा नाम है मतीन तीसरा नाम है शिंदे जो एक दलित हैं चौता नाम है विनए वो भी दलित हैं और इनको मुसल्मान लोगों ने मारा था है और पाच्वा नाम है गंगा राम आप बताईए इसमें कहा माइनॉरिटी की लिंग की बात आई क्यों इसको पेंट की इसमें जैश्री राम कहां से आए जैश्री राम के जो पाच किसें उन में से चार किस्सों में तो उनी लोगों ने बोला है कि हम नाटक कर रहे थे और जबरदस्ती कर रहे थे एक केस में मैंने जर्निलिस्ट लोगों ने ही ऐसा लिग दिया था एक महराश्ट्रा का केस है जिसमें मुश्किल है तीसा चालिस सेकंड लोगों में लड़ाई हुए और कह दिया जैश्री राम के नाम पे कर दिया तो फिर अगर वो कहते हैं तो जो पचास जवानों को पुल्वामा में अल्लहु अक्बर के मारा गया था उसका मैंशन क्यों नहीं है अब तक माना जाना था इस वज़े से यह सारे प्रोको करणा पड़े हुए लेक्शन खतम है सरकार बन चुकी है अब यह किस रीजन की वज़े से नहीं तो अब चालू हुए अच्छली वो तो इलेक्शन नरेंद मोदी यह खता अब तो बाकी लोग का इलेक्शन चालू अब परना सेन की आप फोटो देख सकते हैं एक्शल लोगों से बातचीत करते हुए इंटरनेट में भरी पढ़ी हैं वो फोटोग्राफ्स वो और उनकी कुंकरना सेन शर्मा यह सब लेफ्टिस्ट लोग है प्राब्लम है बेंगॉल में लेफ्ट हो गया है खतम एक तरह ब अर्बन नेक्सलिजम जो है वो रेट टेरर मनी समझे रेट टेरर मनी मतलब कम्मिनिस्ट टेरर मनी और इसलामिक टेरर मनी से फंड होता है और यह दोनों जो है रेट टेरर और जो इसलामिक टेरर फंडिंग है यह बेसिकली जो हिंदू कम्मिनिटी उसके अगेस्ट है क्यो कि हम ही एक मात्र पूरे विश में इतने डाइवर्स कंट्री हैं और भारत 2030 में सेकंड लार्जेस्ट एकॉनोमी बनना चाहता है और ये दो जो लोग है एक तरफ कम्मिनिस्ट एक तरफ इसलामिक टेरिरिजम ये भारत की ग्रोथ देखना नहीं चाहते हैं इसलिए चाहते हैं हमको हिंदू-बुस्लिम कॉनवर्सेशन अब बंद करना चाहिए एक किलिंग किलिंग होती है वो एक क्राइम है उसको धर्म के नाम पे जंता को डिवाइड नहीं करना चाहिए आइनेटीफोर में लिंचिंग चिड़ू होई थी आपके एनुसर वो क्या एक्सपीनिस नहीं से जिसके वरे से आपको लगता है नाइटीफोर में चिरू होई थी उसके बाद राजीव गांदी ने बोला जब बड़ा बरगत गिरता है तो लिंचिंग इंचिंग तो होती है तो उसके बाद से आम आदमी को लगने लगा हाँ जो बड़े लोग कर सकते हैं तो हम भी कर सकते हैं